कल अजमेर शहर के रेलवे स्टेशन के सामने रेस्टोरेंट में सिलेंडर फटने से लगी भीषण आग को देखते हुए अजमेर जिला कलेक्टर के निर्देश पर रसद विभाग द्वारा शहर के रेस्टोरेंट और हलवाई की दुकानों पर चेकिंग अभियान चलाया गया। इस बारे में रसद अधिकारी नीरज जैन ने जानकारी देते हुए बताया कि केसरगंज स्थित खंडेलवाल चाट भंडार के यहाँ से करीब सौ किलो गैस के सिलेंडर बरामद किए गए हैं। उन्होंने कहा कि इतनी ज़्यादा मात्रा में दुकान या रेस्टोरेंट में सिलेंडर रखने से स्थिति कभी भी भयावह और विस्फोटक हो सकती है। उन्होंने बताया कि खपत के हिसाब से देखा जाए तो एक सिलेंडर ही बहुत होता है, लेकिन ज़्यादा मात्रा में सिलेंडर रखने से हादसे के समय स्थिति पर काबू पाना मुश्किल हो जाता है। साथ ही उन्होंने सभी दुकानदारों से अपील भी की है कि वे अपने यहाँ पर अग्निशमन यंत्र जरूर रखें।
कल स्टेशन road पे जो हादसा हुआ है उसके मद्देनज़र जिला कलेक्टर महोदया के निर्देशानुसार सभी संबंधित होटल, हलवाई आदि को चेक करने का अभियान हमने आज शुरू किया है। और आप देख रहे हैं कि आ, हमने करीब बारह चौदह सिलेंडर पकड़े हैं। और खंडेलवाल चाट भंडार है केसरगंज में, वहाँ हमें सौ किलो से ज़्यादा गैस एक जगह मिली है। ये काफ़ी ख़तरनाक हो जाता है क्योंकि अमूमन एक दुकान की खपत एक सिलेंडर की हो सकती है, लेकिन लोग एक ही स्थान पर पाँच पाँच छः छः व्यावसायिक सिलेंडर रखते हैं। तो जो सौ किलो एक जगह गैस एक जगह पे है वो बहुत ख़तरनाक है। यदि कोई दुर्घटना हो जाए तो स्थिति अत्यंत भयावह विस्फोटक हो सकती है। तो मैं सभी से अपील करूंगा कि अपनी दुकान में केवल एक सिलेंडर ही रखें, जितना कम होगा उतना अच्छा रहेगा। और आपका ख़त्म हो जाता है सिलेंडर, आप दूसरा ले आइए, ऐसे इंतज़ाम रखिए। और हमारा ये अभियान निरंतर जारी रहेगा। सभी को साथ में जितने भी ये दुकान वाले हैं, हलवाई हैं, रेस्टोरेंट है, मैं इनसे ये भी अपील करता हूँ कि अग्निशमन यंत्र ज़रूर लगाएं और समय समय पर उसको रिन्यू कराते रहें ताकि हम किसी ऐसे हादसे से बच सकें।
गर्मी को लेकर भी सर ज़्यादा होता है, गर्म हो जाता है।
हाँ, गर्मी से भी अभी गर्मी से सारी चीज़ें प्रभावित हो रही हैं, तो आ, इस आशंका से मना नहीं किया जा सकता कि सिलेंडर प्रभावित नहीं होगा। और हमारा अभियान ये निरंतर जारी रहेगा। अभी नीरज जैन, प्रवर्तन अधिकारी, डी एस ओ ऑफिस अजमेर।
नाम आता है।
कुछ खा पी ले।
Pizza Point Gangaur.
For delicious moments.